नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तों T20 वर्ल्लकप का फाइनल मुकाबला और निजिलैंड के बीच में खेला गया और इस फाइनल मैच में हमने देखा जिस तरह की परफॉमेंस रियल में और ऐस्टेलिया के खिलाडियों ने क जियां आपको बता दे मैक्सवल ने अभी हाली में भारती टीम को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया और उन्होंने बताया कि कैसे भारत की वरे से वो T20 वर्ल्ड कप का फाइनल जीस पाये हैं इसलिए आपको अमारी वीडियो को अंतक देखना है लेकिन उससे पहले अगर आप भी मैक्सवल को ये बहतरिन खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जनू करिएगा और कमेंट करके बताना कि आप मैक्सवल को 100 में से इस तुफानी पारी के लिए वो फाइनल मैच में कि आई थी, वो रियल में कापके कारगर सावित था और न्यूजलेंट के खिलाडियों का और न्यूजलेंट के फैंस का पुरी तरह से जो उमीडे थी वो बुलंद थी, अब इसके बाद जो देखने को मिला आज फाइनल मुकाबले में वो हमें ये देखने को मिला कि लिया की टिम इस मैच में तब आगे निकल गई ये निजलेंड वाले भी नहीं समझ पाएं अब इसके बाद मैं आपको बता दूँ कि सभी खिराडियों की जहां तारिफ हो रही है तो मैं डेविड वर्नर और मैक्सवेल ने भारत को लेकर भी अपनी बाते रखी हैं जिसके मैं आपको बता दूँ कि मैक्सवेल ने और डेविड वर्नर ने कहा कि हमारी जीत जो है वो तमाम दर्सकों की दुआओं की वज़े से है फिर वो दर्सक चाहे भारत के हो या फिर किसी और देश के सभी ने हमारे लिए दुआ मांगी उसके बाद हमें ये जीत मिली है ये ज इस वेल ने कहा है कि साफ साफ की भारत के जिस तरह फैंस ने हमें सपोर्ट किया आज फाइनल मुकाबले में वर रिल में कारगर सा भी तरह इसके दावाँ डेविड वर्नर का कहना है कि हमने आईपेल से बहुत कुछ सीख लिया है क्योंकि डेविड वर्नर को आईपेल के बीच मैच में ही ना सिरफ कप्तानी से हटा दिया गया था बलकि प्लेइंग 11 से भी हटा दिया गया था इसके बाद डेविड वर्नर ने कहा कि अगर मेरे साथ इतना सब कुछ ना हुआ होता तो सायद मेरी आखें ना खुलती है अपने देश को जिताने के बाद तो अगर आपको भी मैक्सेल और गॉर्नर की पारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना इसे और लोगों के साथ सेर करना और चैनल को जरू सब्सक्राइब करना धन्यवाद